आज हम बनाने जा रहे हैं Vrat में खाने के लिए ऐसी मिठाई जिसको आज तक आपने कभी नहीं खाया होगा। तो चलें शुरू करते हैं। ये हमने ले लिया है एक Katori sabudana. ये साबूदाना हमारा एकदम महीन वाला है। अगर आपके पास ये ना हो तो आप मोटा वाला साबूदाना ले लीजिएगा। अब हम लेंगे एक मिक्सी का जार और इसको इसमें डाल करके हम पीस लेंगे। तो ये हमने साबूदाने को पीस लिया है। अब हम एक बाउल ले लेंगे और इसमें हम एक छन्नी रख लेंगे और इसको हम इसमें डाल करके छान लेंगे। तो ये देखिए, इसको हमने छान लिया है। अब ये जो हमारा बच गया है इसको हम दोबारा डाल करके पीस लेंगे। तो ये देखिए, हमने साबूदाना को अच्छे से पीस लिया है। ये ये देखिए, इसी तरह से हमें साबूदाना को पीसना है। अब गैस पर हम एक कढ़ाई चढ़ा देंगे और इसमें हम डालेंगे बड़े चम्मच से चार चम्मच desi ghee। तो ये हमने चार चम्मच desi ghee डाल दिया। घी को हमें बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, हल्का सा ही गर्म करना है। अब इसमें हम डाल देंगे ये पिसा हुआ साबूदाना और गैस को हम मीडियम से भी हल्का सा कम कर देंगे और इसको हम चलाते हुए भूनेंगे। इसको हमें बराबर चलाते रहना है, नहीं तो ये नीचे से जल जाएगा। इसको भूनने में करीब तीन से चार मिनट लगता है। इसको हमें बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, ये वाइट ही रहेगा लेकिन अंदर से पक जाएगा। तो ये देखिए, साबूदाना हमारा अच्छे से पक गया है और भुन गया है। इसमें हम डालेंगे एक Katori Gari का बुरादा और इसको भी डाल करके हम भून लेंगे, लेकिन इस समय गैस को हम एकदम धीमी कर देंगे। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच elaichi powder और थोड़े से dry fruits. Dry fruits में हमने काजू बादाम लिया है, छोटे टुकड़ों में काट लिया है। आप जो इच्छा हो वो डाल सकती हैं। अब इसको हमें चलाते हुए एक मिनट के लिए पकाना है, लेकिन बराबर चलाते रहना है, नहीं तो हमारा Gari का बुरादा जल जाएगा। कि बहुत जल्दी ही पकड़ लेता है Gari का बुरादा।
तो ये देखिए, हमारा साबूदाना और Gari ka burada सारी चीज़ें अच्छे से भुन गई हैं। अब हम गैस बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो ये हमने एक बाउल में निकाल लिया है साबूदाना को। ये अच्छी तरह से ठंडा हो गया है। अब इसमें हम शक्कर डाल देंगे एक कटोरी। आप शक्कर और ज़्यादा डालना चाहते हो तो ज़्यादा डाल सकते हैं, कम डालना चाहते हो तो कम डाल दीजिए। और इसको हमें अच्छी तरह से मिलाना है, लेकिन इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जब पूरी तरह से ये ठंडा हो जाए उसके बाद ही इसमें आप शक्कर मिलाइएगा। अगर आपको इसमें घी कम लगे तो इस समय आप घी डाल सकते हैं। जैसे हम लोग बेसन का लड्डू बनाते हैं और घी कम लगता है तो थोड़ा सा घी हम उसमें डाल लेते हैं, तो उसी तरह से आप इसमें भी घी पिघला करके डाल सकते हैं। तो ये देखिए हमने सारी चीज़ें अच्छे से मिला दिया है। अब हम एक प्लेट ले लेंगे और लड्डू बना लेंगे। तो जितना छोटा बड़ा बनाना हो उसी तरह से आप इसको बना सकते हैं, लेकिन हाथ इसको थोड़ा सा हाथ दबा के बनाना पड़ेगा, बहुत आसानी से ये नहीं बन पाएगा। हल्का सा हाथ को दबाएंगे तो बहुत अच्छे से बंध जाएगा। तो ये देखिए कितना बढ़िया लड्डू बन करके तैयार हुआ है। हम एक और लड्डू बना करके आपको दिखा देते हैं। तो ये जिस तरह से हम बना रहे हैं इसी तरह से आप बनाएंगे तो बहुत आराम से बन जाएगा और खाने में तो बहुत अच्छा होता है ये लड्डू, कोई भी नहीं पहचान पाएगा। तो ये देखिए हमने लड्डू बना लिया है। अब इसी तरह से हम सारा लड्डू बना लेंगे। तो ये देखिए हमारा सारा लड्डू बन करके तैयार हो गया है। हमने तो थोड़ा सा बड़ा बनाया है, आप इसका छोटा लड्डू बना सकते हैं। तो अब की बार नवरात्र में आप लोग ज़रूर इस लड्डू को बनाइएगा, कोई नहीं पहचान पाएगा ये किस चीज़ से बना हुआ है। तो चलिए आप लोग एंजॉय करें और मेरे चैनल को Subscribe, Comment, like, Share ज़रूर करें। Thank you, good day. फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।